Hello friends, welcome to DU CSTutorials। आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं Binary Search Tree का। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि Binary Search Tree क्या होता है और उसका क्या एडवांटेज है। आज हम देख रहे हैं searching in binary search tree. Searching कैसे करते हैं Binary Search Tree में। ये मेरा binary, binary tree search tree है। Binary Search Tree का रूल होता है कि रूट का जो लेफ्ट पार्ट है वो उससे कम होगा, कम है, और रूट का राइट पार्ट उससे ज़्यादा होगा। रूट का लेफ्ट पार्ट उससे कम, राइट तो इसमें है ही नहीं, रूट का लेफ्ट पार्ट उससे कम, ये 11 है, और रूट का राइट पार्ट उससे ज़्यादा। तो ये ठीक है, binary tree search tree तो ये है। अब मुझे कुछ सर्च करना है, मान लीजिए सर्च जो मुझे करना है डेटा, मुझे सर्च करना है 18, ये मुझे 18 सर्च करना है। तो सबसे पहले मैंने चेक किया अगर रूट डेटा के बराबर है तो रूट को प्रिंट कर दे। हो सकता है कि ये एलिमेंट 18 यहाँ पे होता रूट पर, तो फिर सर्च करने की ज़रूरत ही नहीं। रूट पर अगर वो डेटा प्रेजेंट है तो उसको प्रिंट कर दे। एल्स पार्ट में मैंने कहा अगर जो डेटा जो मैं सर्च कर रहा हूँ वो नोड के डेटा से, जो भी नोड्स हैं अगर उनसे बड़ा है, उनसे अगर बड़ा है डेटा, तो go to right sub tree. देखिए यही तो इसका रूल है कि जो नोड है कोई सी भी, अगर डेटा उससे बड़ा है तो वो राइट पार्ट में ही तो होगा। रूट का लेफ्ट पार्ट उससे कम होता है और उसका राइट पार्ट उससे ज़्यादा होता है। तो डेटा अगर बड़ा है नोड के डेट नोड से, तो सर्च करे सिर्फ और सिर्फ इस एरिया में, ठीक, लेफ्ट पार्ट को छोड़ दो, तो Searching हो गई इजी। और अगर रूट का, अ, जो भी हम सर्च कर रहे हैं अगर वो छोटा है नोड के डेटा से, तो go to left sub tree, तब लेफ्ट में सर्च कर जाए और रूट को, अ, राइट वाले पार्ट को छोड़ दे। अभी देखें मुझे 18 सर्च करना है, तो 18 क्या root, root equal equal to data है, 18 रूट पर नहीं है, तो ये तो नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं, क्या डेटा नोड से बड़ा है, देखते हैं नोड क्या है अभी 10 और हमारा डेटा 18 है, हाँ बड़ा है, तो go to right sub tree. अब ये राइट में आ जाएगा, लेफ्ट पार्ट को ये पूरा छोड़ देगा। अब ये फिर चेक करेगा क्या डेटा रूट, रूट के बराबर है, ये भी तो रूट बन गया ना अब 12 रूट के बराबर है, नहीं है, तो अब ये इधर चेक करेगा क्या डेटा रूट से नोड से बड़ा है, देखते हैं 12, हाँ 12 बड़ा है, तो अब ये फिर से राइट में सर्च करेगा, यहाँ पे आ गया मतलब। अब ये, अब ये फिर चेक करेगा क्या रूट डेटा के बराबर है, हाँ अब तो रूट यही है ये और ये डेटा भी यही है, तो ये प्रिंट कर देगा 18 यहाँ पे। और मान लीजिए अगर 12 पे हम होते और ये कंडीशन सेटिस्फाई ना होती, ये हो जाती, तो ये लेफ़्ट में आकर सर्च करता। तो Searching इसमें बहुत ईजी हो जाती है।
अब हम देख रहे हैं insertion in binary search tree. Insertion in binary search tree भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से, पहले एलिमेंट से। तो यार अभी देखिए सबसे पहले आया इलेवन, तो इलेवन को तो चलो मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब आया थर्टी, सेकंड वाला थर्टी। तो Binary Search Tree का रूल क्या है कि एलिमेंट अगर उस रूट से बड़ा है तो वो जाएगा राइट पार्ट में, तो थर्टी आ गया राइट में। अब आया फोर, Binary Search Tree का क्या रूल है, अगर एलिमेंट छोटा है तो वो जाता है लेफ्ट में, ठीक। अब देखते हैं वन, रूट से चेक होगा, रूट के किस पार्ट में जाना चाहिए, लेफ्ट में जाना चाहिए क्योंकि छोटा है वन, तो लेफ्ट में ले आए, यहाँ पे लगना है। अब फोर बन गया रूट, तो फोर भी तो रूट है। अब क्या रूट के वन राइट में जाना चाहिए या लेफ्ट में? राइट में तो बड़ा एलिमेंट जाता है, वन तो छोटा है फोर से, तो वन चला जाएगा लेफ्ट में। अब आया फोर्टीन, तो देखिए इलेवन से ही चेक करेंगे हम, इलेवन है रूट, रूट से बड़ा है फोर्टीन, तो मतलब राइट पार्ट में आएगा। अब लेकिन थर्टी आया बीच में, थर्टी बन गया रूट, थर्टी से बड़ा नहीं है, थर्टी से छोटा है, तो रूट से छोटा वाला पार्ट लेफ्ट में जाता है। अब आया सिक्स, तो रूट से छोटा है तो मतलब लेफ्ट पार्ट में जाएगा। फिर हम फोर पर आए, फोर के लेफ्ट में तो वन लगा है, तो फोर के राइट में जाएगा वैसे भी, क्योंकि फोर से बड़ा है सिक्स, तो रूट के राइट में जाता है बड़ा वाला पार्ट। अब देखते हैं नाइन, तो नाइन जो है इलेवन से तो छोटा है तो जाएगा तो लेफ्ट में। अब हम यहाँ पे आ गए, वन वन पे आ गए, तो वन से नहीं, देखिए इलेवन के बाद हम आए फोर पर, तो फोर के लेफ्ट में जाना चाहिए या राइट में? तो फोर के भी राइट में जाएगा क्योंकि फोर से बड़ा है। तो अब हम आ गए सिक्स पर, सिक्स के लेफ्ट में जाएगा या राइट में? सिक्स के भी राइट में जाएगा क्योंकि रूट से बड़ा वाला पार्ट राइट में जाता है। अब देखते हैं ज़ीरो, तो ये रूट है, रूट के लेफ्ट में जाएगा या राइट में? ये जाएगा रूट के लेफ्ट में क्योंकि ज़ीरो छोटा है इलेवन से। अब आया फोर, तो फोर के लेफ्ट में जाएगा या राइट में? फोर के लेफ्ट में जाएगा क्योंकि ज़ीरो फोर से छोटा है। अब आया वन, तो वन के लेफ्ट में जाएगा या राइट में? वन के लेफ्ट में जाएगा क्योंकि छोटा पार्ट लेफ्ट में जाता है, ठीक। अब आया एटीन, तो इलेवन से बड़ा है एटीन तो राइट में जाएगा। अब थर्टी के ऊपर आ गए हम, थर्टी से बड़ा है या छोटा है? थर्टी से है छोटा, तो थर्टी के लेफ्ट में जाएगा। अब हम आ गए फोर्टीन पर, तो फोर्टीन से बड़ा है या छोटा है? फोर्टीन से बड़ा है, तो ये जाएगा राइट में, फोर्टीन के राइट में। अब आया थ्री, इलेवन से स्टार्ट करेंगे, छोटा है तो लेफ्ट में जाएगा। फोर पर आ गए हम, फोर पर आए हम, फोर से छोटा है या बड़ा है? छोटा है तो फिर से फोर के लेफ्ट में जाएगा। अब वन पर आ गए हम, वन से छोटा है या बड़ा है? वन से बड़ा है तो ये जाएगा राइट में, ठीक। अब आया लास्ट एटी सेवन, तो रूट पर जाएंगे सबसे पहले, रूट से बड़ा है या छोटा है? बड़ा है तो हम राइट में जाएंगे। थर्टी पर आ गए, थर्टी से बड़ा है या छोटा है? थर्टी से बड़ा है, इसलिए हम इसको राइट में लगा देंगे। तो हर स्टेप में बस आपको ये चेक करना है कि वो रूट से बड़ा है या छोटा है। अगर वो बड़ा हुआ तो राइट में जाएंगे और फिर चेक करेंगे, और छोटा हुआ तो लेफ़्ट में जाएंगे और फिर चेक करते जाएंगे। Insertion बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार आप इसको फिर से ज़रूर देखिएगा ताकि ये बिल्कुल क्लियर हो जाए। अब हम इसमें देख रहे हैं deletion in binary search tree. हमारा Searching हो गया, Insertion हो गया, अब देखते हैं डिलीशन। डिलीशन में कुछ केसेस बनते हैं। देखिए ये मान लीजिए मेरा binary tree है। अब इसमें क्वेश्चन आता है case one, if node to be deleted is a leaf node. Leaf node कौन सा होता है? जिसका कोई चिल्ड्रन ही नहीं होता, जिसका कोई चाइल्ड नहीं होता, उसको बोलते हैं लीफ नोड। मान लीजिए जो नोड मुझे डिलीट करना है वो लीफ नोड है। मान लीजिए मुझे ई पार्ट को डिलीट करना है, ठीक है, इसको डिलीट करना है, तो ये लीफ नोड तो है ही क्योंकि इसका कोई चाइल्ड ही नहीं है। तो अगर वो लीफ नोड है तो सिंपल है, बस उसे डिलीट कर दो डायरेक्टली, कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। D E sorry F and G, तो ये हो गया डिलीट, सिंपल गायब कर दिया मैंने इसको यहाँ से। तो ये तो लीफ नोड के केस में था। अभी दूसरा केस बनता है कि अगर जो नोड डिलीट करना है उसके पास सिर्फ एक चाइल्ड हो, जैसे कि मुझे आ, हमें डिलीट करना है मान लीजिए बी को, ये मुझे डिलीट करना है बी, और इसका चाइल्ड सिर्फ एक ही है, यही तो केस है कि अगर उसका एक ही चाइल्ड हो। तो ऐसे केसेस में आपको क्या करना है, देखिए ये सब तो ऐसे ही रहेगा और ये एफ, ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे, इसका जो चाइल्ड है, जो एक ही चाइल्ड है उसका, उस चाइल्ड को इसमें कॉपी कर देंगे, यानी कि अब डी इधर आ जाएगा, अब जाकर हम उसे बी को डिलीट कर देंगे। तो ये डी इधर आ जाएगा और बी हो जाएगा delete. Copy child to node and delete child. कहने का मतलब कि इस चाइल्ड को मैंने इसमें कॉपी कर दिया बी के अंदर और चाइल्ड को कर दिया डिलीट, कॉपी कर देना है बस उसको। अब देखिए, अब देखते हैं last case, if node to be deleted has two child nodes, यानी कि अब जिस नोड को डिलीट करना है उसके दो चाइल्ड नोड है। मतलब मान लीजिए मुझे सी को डिलीट करना है तो सी के दो चाइल्ड हैं डी और ई। इस केस में हम क्या करते हैं, इस केस में हम क्या करते हैं, first find in order successor of that node. In order successor का क्या मतलब है, सबसे पहले हम इसका इन ऑर्डर निकाल लेंगे। इन ऑर्डर हम निकालेंगे, इसका आएगा B A D C E, ये आ गया इसका इन ऑर्डर। इन ऑर्डर इससे पहली वीडियोस में कराया गया, in order, pre order, post order. अगर ये आपको समझ नहीं आया कि इन ऑर्डर कैसे हुआ है तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें। तो ये आया इन ऑर्डर। अभी इन ऑर्डर सक्सेसर का मतलब है सी कहाँ पर है, ये रहा सी, तो सी के बाद क्या है, ई, तो ये होगा उसका in order, in order successor. अब इससे मतलब क्या है, देखिए इन ऑर्डर सक्सेसर मिलने के बाद हम क्या करेंगे, उस इन ऑर्डर को कॉपी कर देंगे, उस इन ऑर्डर सक्सेसर को कॉपी कर देंगे उस नोड में जिसमें डिलीट करना है, और इसको डिलीट मार देंगे। अगर मैं इसमें चेंजेस करूँ, यहाँ पे देखिए ए ऐसा ही रहेगा, बी ऐसा ही रहेगा। अब और यहाँ पे क्या होगा, जो इन ऑर्डर सक्सेसर है ई, उसको मैं कॉपी करूँगा सी के अंदर, यानी कि ये बन जाएगा अब ई, क्योंकि ये कॉपी हुआ है, और डी तो यहीं रहेगा, और ई जो है वो यहाँ से कट हो जाएगा, अब वो हो गया डी, मतलब ई, ई को हमने यहाँ कॉपी कर दिया और ये कट हो जाएगा। तो ये इम्पॉर्टेंट है, copy in order successor, in order successor node to the deleting node, deleting node and delete successor node, यानी जो इन ऑर्डर सक्सेसर वाली नोड है उसको कॉपी कर दो जहाँ डिलीट करना था उसमें, और इसको हटा दो।
Thank you friends for watching this video, and if you guys found this video helpful then please do hit like button and also subscribe this channel to get more videos on computer science subjects. You can also drop your comments in the comment section below.